हेलो स्टूडेंट्स, आज का हम लोग का टॉपिक है nouns with two meanings in singular, यानी कि सिंगुलर में नाउन रहेगा तो उसका दो ठो मीनिंग हम लोग को देखने को मिलेगा। पहला वर्ड अगर हम लोग देखें तो कुछ पार्टिकुलर वर्ड्स में ही ऐसा देखने को मिलता है, हर, ये नहीं कि हर एक वर्ड में हम लोग देखेंगे। पहला वर्ड है हम लोग का एब्यूज, राइट। इसका एक ठो मीनिंग तो है रॉन्ग यूज, ये रहा, और एक ठो मीनिंग इसका क्या रहता है, रिप्रोच। रिप्रोच ये है दूसरा मीनिंग। पहला मीनिंग ये रहा, दूसरा मीनिंग इसका ये रहा। तो एब्यूज जो कि एक सिंगुलर नाउन है उसका दो ठो मीनिंग हो गया रॉन्ग यूज एंड दूसरा मीनिंग हो गया रिप्रोच। अब अगर हम लोग इसको प्लूरल में देखने चले तो एब्यूजेज हो जाएगा और इसका मीनिंग क्या हो जाता है हम लोग का रॉन्ग यूज। ओके, कुछ पार्टिकुलर वर्ड्स ही है तो हम वो पार्टिकुलर वर्ड्स आप लोगों को दिखा देते हैं, ये नहीं कि सभी वर्ड्स में ये रूल जो है अप्लाई होता है। नंबर टू में हम लोग का वर्ड है फुट। फुट का दो ठो मीनिंग होता है। पहला मीनिंग है पार्ट ऑफ बॉडी और जो सेकंड वाला मीनिंग है इसका वो हो गया इन्फेंट्री, राइट। तो अगर हम लोग इसके प्लूरल में चले, फिट में हो जाए जो कि इसका प्लूरल फॉर्म है, तो क्या हो जाएगा इसका of body, parts of body इसका जो है मीनिंग हो गया। तो यहाँ तो दो ठो वर्ड था जो हम बता दिए हैं। अब तीसरे वर्ड्स की ओर चलते हैं। नेक्स्ट हम लोग का फोर्स। फोर्स का भी टू मीनिंग है। पहला मीनिंग क्या है, ट्रुप। ट्रुप मतलब होता है कोई भी दल या ग्रुप, ठीक है। तो कोई भी ग्रुप आती है तो उसको देख के समझ में आता है कि ये बहुत ज़्यादा फोर्सफुल है या एक फोर्स है। जैसे नहीं बोलता इंडियन एयर फोर्स, तो वो क्या है, एयर आर्मीज का ट्रुप है। ये हो गया। नेक्स्ट है हम लोग का स्ट्रेंथ। अगर हम लोग इसको प्लूरल में चेंज करने चाह रहे हैं फोर्सेस को, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, फोर्सेस का मीनिंग हो जाएगा ट्रुप्स प्लूरल में, राइट। उसी तरह नंबर फोर में चलते हैं। नंबर फोर में क्या है, इशू। इशू का भी हम लोग का दो ठो मीनिंग है। एक ठो मीनिंग जो हर किसी को पता रहता है वो है, इसका मीनिंग हो गया हम लोग का रिजल्ट, और एक हो गया चाइल्ड। वन एंड टू। अगर इसको हम लोग देखने चले आ, क्या बोलते हैं प्लूरल में, तो इश्यूज हो जाएगा, जिसका मीनिंग हो जाता है सब्जेक्ट्स, यानी कि क्या टॉपिक है, क्या विषय है आज का, क्या करना चाहिए, क्या किस चीज़ से डील करना है। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का लाइट। तो टोटल एट वर्ड डिस्कस करेंगे जिसमें से फिफ्थ है यहाँ पे, ओके। तो लाइट का क्या हो जाएगा, रेडियंस, और एक मीनिंग है जो है अ लैम्प। लैम्प मतलब तो सबको ही पता है, रेडियंस मतलब होता है चमकीला होना या शाइन करना, रेडियंस का मीनिंग हो गया। तो इसका क्या हो जाएगा, लाइट्स। लाइट्स का क्या हो जाएगा, बहुत सारे लैम्प्स हैं, ये हो गया। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है जो कि सिंगुलर में ही है, वो है हम लोग का पीपल।
पीपल का टू मीनिंग है। पहला मीनिंग क्या है हम लोग का? हैबिट, और नंबर टू वाला मीनिंग क्या है? प्रोफेशन, राइट। अगर इसको हम लोग अब प्लूरल में चेंज करना चाह रहे हैं किसको? पीपल्स को, तो पीपल्स का प्लूरल में मीनिंग क्या हो जाएगा? नेशंस, यानी कि ये राष्ट्र से संबंधित मीनिंग हम लोग को बताता है। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का प्रैक्टिस। प्रैक्टिस मतलब पता ही है हम लोग को कि एक तरह का हैबिट हो जाता है, जो प्रोफेशन जिसको भी बोल सकता है। तो एक पहला मीनिंग हो गया इसका हैबिट और दूसरा मीनिंग हो गया इसका प्रोफेशन। जो चीज़ हम लोग को बहुत आ, अच्छा होना पड़ता है, उसमें अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए उसमें, तो उसमें प्रैक्टिस का ज़रूरत होता है, तो उसको हम लोग हैबिट में ले लेने का कोशिश करते हैं। नेक्स्ट है हम लोग का प्रैक्टिसेस। प्रैक्टिसेस का क्या हो जाएगा? हैबिट्स, राइट। और हम लोग का लास्ट वर्ड क्या हो गया? वर्ड। वर्ड का मतलब पहला मीनिंग तो होता है group of letters, group of letters, और दूसरा मीनिंग क्या हो गया? प्रोमिसेस। ओके, उसी तरह अगर हम लोग प्लूरल में देखने जाए तो वर्ड्स होगा इसका, सबसे पहले तो वर्ड्स का, और जिसका अर्थ यानी कि मीनिंग हो जाता है मोर वर्ड्स। यहाँ पे हम बता दें वर्ड मतलब होता है प्रोमिसेस, प्रोमिसेस मतलब होता है कि वचन देना, ठीक है। तो कोई किसी को शब्द देता है कि हाँ तुमने मुझे शब्द दिया है कि तुम ये चीज़ काम करोगे, तो इसलिए यहाँ पे प्रोमिसेस और ग्रुप ऑफ लेटर्स। यहाँ पे क्या होगा? मोर वर्ड्स। अब कुछ पार्टिकुलर वर्ड्स है जिसके प्लूरल का दो ठो मीनिंग होता है, ठीक है। कुछ पार्टिकुलर नाउन्स है, बता देते हैं। पहला है कलर, जिसका मीनिंग तो कलर ही होता है, इसमें नो डाउट। कलर मतलब रंग जो हो गया हम लोग का। तो अगर हम लोग इसको, ये तो सिंगुलर था, इसको हम लोग प्लूरल में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा? कलर्स, जिसका दो ठो मीनिंग आता है। पहला है काइंड ऑफ कलर और दूसरा है फ्लैग ऑफ रेजिमेंट, यानी कि किसी रीजन का या किसी नेशन का जो फ्लैग होता है वो। ये हो गया कलर का मीनिंग दो ठो। अब नेक्स्ट वर्ड में चलते हैं हम लोग कस्टम। कस्टम का मीनिंग हो गया habit, but in singular, right. ये इसमें तो यही बोला ना कि प्लूरल में दो ठो मीनिंग होगा, तो फिर इसका प्लूरल क्या होता है? कस्टम का कस्टम्स होता है। दो ठो मीनिंग क्या हो जाएगा? पहला तो हो जाएगा हैबिट्स, आदत हो गया उसको बहुत सारे। दूसरा हो गया टोल और टैक्स। डन। नेक्स्ट है word number three, effect. Effect का मीनिंग क्या होता है? रिजल्ट। रिजल्ट क्या आने वाला है, अगर मैंने ये किया है तो अब रिजल्ट क्या होगा, इसका क्या हो जाएगा? इफेक्ट्स।
तो पहला मीनिंग हो गया रिजल्ट्स, और जो सेकंड वाला मीनिंग है उसका मीनिंग हो गया गुड्स एंड चैटल्स। गया। आगे बढ़ते हैं फोर नंबर वर्ड की ओर। ये है हम लोग का मैनर। मैनर मतलब होता है मोड और वे, यानी कि जिस तरीका से, जो तरीका हम लोग का, मान लीजिए कुछ होमवर्क करना है तो वो हम लोग का मैनर क्या है या कौन सा वे से हम लोग उस होमवर्क को करना चाहते हैं, जो कि बेस्ट तरीका होगा। मैनर्स में क्या हो गया, मैनर्स है प्लूरल उसका। पहला वर्ड, पहला मीनिंग क्या हो जाएगा, मोड, वेज, दो तो मीनिंग हो गया। दूसरा नंबर क्या हो गया, बिहेवियर, कि इसका कैसा मैनर है, इस तरह टाइप का नहीं शो करना चाहिए बिहेवियर, तो दो ठो मीनिंग इसका हो गया। अब चलते हैं फाइव नंबर वर्ड की ओर, जो है नंबर। सिंगुलर में इसका मीनिंग क्या होता है नंबर का, एज इन काउंटिंग, राइट, मतलब काउंट करके जो भी आता है उसको हम लोग नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो नंबर का प्लूरल क्या हो जाएगा, नंबर्स, जिसमें पहला मीनिंग क्या हो जाएगा, as in counting as usual रह जाएगा, और प्लूरल में दूसरा मीनिंग क्या हो जाएगा, वो है पोएट्री। हो गया। अब चलते हैं वर्ड नंबर सिक्स की ओर। There are more three words are remaining, जिसमें से पहला है पेन। पेन का मीनिंग क्या हो जाएगा, पता ही है हम लोगों को, सफरिंग, मतलब भुगतना या कुछ चीज़ से पीड़ित रहना, तो ये हो गया पेन। पेन का क्या हो जाएगा प्लूरल में, पेन्स हो गया। तो प्लूरल में इसका पहला मीनिंग क्या हो जाएगा, सफरिंग्स हो गया। और दूसरा क्या है, ट्रबल्स। ट्रबल्स मतलब होता है बहुत सारे प्रॉब्लम्स या बहुत सारा दुख होता है, तो हो गया ट्रबल्स का मीनिंग। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का पार्ट। पार्ट, राइट। पार्ट का मीनिंग क्या होता है, पोर्शन। पोर्शन को अगर हम लोग प्लूरल में चेंज कर, करें, सॉरी पार्ट को हम लोग प्लूरल में चेंज करें तो क्या हो जाएगा, पार्ट्स हो जाएगा। और इसका जो है प्लूरल में दो दो ठो मीनिंग है, क्या है, portions and number two abilities. तो ये कुछ मीनिंग्स हैं। हाँ, and the last one is quarter. Meaning क्या हो जाएगा इसका, अ फोर्थ पार्ट। किसी भी चीज़ का अगर हम लोग क्वार्टर बोल देते हैं तो वो फोर्थ पार्ट ही कहलाता है। ये ज़्यादातर क्लॉक में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका क्या हो जाएगा, क्वार्टर्स। मीनिंग क्या हो जाएगा इसका, फोर्थ पार्ट्स। बहुत सारे हैं जो फोर्थ पार्ट है, बहुत सारा मतलब फोर फोर पार्ट में बटा हुआ है, इसलिए फोर पार्ट्स। नेक्स्ट है लॉजिंग्स। ओके, तो ये रहा क्वार्टर का टू मीनिंग्स है, लॉजिंग्स एंड फोर पार्ट्स। तो यहाँ से क्वार्टर्स का दो ठो मीनिंग निकल के आता है, एक ठो है फोर्थ पार्ट्स एंड एक ठो लॉजिंग। फोर्थ पार्ट मतलब हो गया कि बहुत सारा चार टुकड़ा करके रखा हुआ है, तो बहुत सारा वन फोर्थ पार्ट जो है, है इसलिए यहाँ पे एस लगा दिया, पार्ट्स हो गया। लॉजिंग मतलब होता है किराए का घर या अपना आवास ना होना, जैसे कि लॉज होता है वही उसी टाइप का हो गया, तो लॉजिंग हो गया इसका मीनिंग क्वार्टर्स का। हम लोग किसी भी तरह के टूर में जाते हैं या फिर ट्रिप में जाते हैं तो उस समय किसी भी टाइप का क्वार्टर्स में या फिर लॉज हम लोग को किराए में लेना पड़ता है, ताकि कुछ दिन का रेस्ट ले और जो है टूर है कंप्लीट करने के बाद हम लोग वापस चले आते हैं। तो क्या होता है, किराए का आवास होता है या रहने वाला जगह। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो नाउन्स के बारे में तो मैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.